नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। तो चलिए आज चर्चा कर लेते हैं इस वक्त के सबसे चर्चित मुद्दे यानी कि Jammu Kashmir के Article 370 की, जो कि इस वक्त काफी गरमाया हुआ है और चर्चे में भी है। चलिए तो बता देते हैं, आज Jammu Kashmir, Ladakh समेत देश ही नहीं पूरी दुनिया की निगाहें भारत के Supreme Court की तरफ होंगी। जी हां, देश की सबसे बड़ी अदालत अनुच्छेद 370 को लगभग खत्म कर देने वाले भारत सरकार के फैसले पर अपना निर्णय सुनाएगी, जिसके बाद यह तय हो जाएगा कि क्या Article 370 को दोबारा बहाल किया जा सकता है या नहीं। फैसले से पहले पीडीसी यानी पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की नेता महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि उन्हें नजरअंदाज कर लिया गया है। साथ ही महबूबा के मुताबिक उनके घर के मेन गेट को भी लॉक कर दिया गया है। वहीं 5 अगस्त 2019 को जब भारत सरकार ने Kashmir के विशेषाधिकार को खत्म किया था, तब भी कई बड़े नेताओं को नजरअंदाज कर दिया गया था। तो चलिए अब कुछ ऐसे मुद्दों की बात कर लेते हैं जो कि Jammu Kashmir के लिए बेहद ज़रूरी है। चलिए बता देते हैं, आज Kashmir घाटी में सुरक्षा व्यवस्था पूरी तरह हाई अलर्ट पर है। इस दौरान किसी भी तरह के वीआईपी मूवमेंट तक की मनाही है। सूत्रों के अनुसार यह भी कहा गया है कि राष्ट्रीय राजमार्ग पर भी आज कोई वीआईपी मूवमेंट नहीं रहेगी। सीआरपीसी 144 के तहत सोशल मीडिया को लेकर साइबर पुलिस ने एक गाइडलाइन जारी की है और इस पर कड़ी निगाहें रखी जा रही है ताकि किसी भी तरह के भड़काऊ पोस्ट पर समय रहते कार्यवाही की जा सके। वहीं श्रीनगर जिले के सभी इलाकों में जो भी डिप्यूटी मजिस्ट्रेट तैनात हैं उनको सरकार की तरफ से खासी हिदायत दी गई है। हिदायत में यह भी कहा गया है कि हर इलाके में एक अधिकारी को तैनात किया गया है जिससे कानून व्यवस्था को बनाए रखा जा सके। सोशल मीडिया का इस्तेमाल करने वालों को सलाह दी गई है कि वे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का जिम्मेदारी से उपयोग करें और अफवाहें, फर्जी खबरें, नफरत फैलाने वाले भाषण शेयर ना करें। साथ ही ऐसी कोई भी मैसेज मिलने पर दूसरों के साथ साझा करने के बजाय तुरंत साइबर पुलिस Kashmir को सूचित करें। Supreme Court JammuKashmir से संविधान के अनुच्छेद 370 को हटाने को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर आज सुबह साढ़े दस बजे अपना फैसला सुनाया जाएगा। कोर्ट यह तय करेगी कि Jammu और Kashmir की स्वायत्तता छीनने वाले केंद्र सरकार के 5 अगस्त 2019 को संसद में पारित कराए इस फैसले की संवैधानिक वैधता क्या है, इसको स्पष्ट किया जाएगा। मुख्य न्यायाधीश DY Chandrachud के नेतृत्व में 5 जजों की संविधान पीठ इस मामले पर अपना अहम फैसला सुनाएगी। पीठ के अन्य जजों में justice Sanjay Kishan Kaul, Sanjiv Khanna, V I Gavai और सूर्यकांत शामिल हैं। सर्वोच्च अदालत में 16 दिन की सुनवाई के बाद 5 सितंबर को बहस पूरी हुई थी और कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। Jammu Kashmir से धारा 370 खत्म किए जाने और एक राज्य को दो हिस्सों में बांटकर केंद्र शासित प्रदेश बनाने के मामले पर Supreme Court आज फैसला सुनाने वाला है। वहीं कोर्ट यह देखेगा कि क्या संसद के पास संविधान के अनुच्छेद 370 में बदलाव करने और Jammu Kashmir का विरोध दर्जा छीनने का अधिकार था या यह सिर्फ पूर्व राज्य की संविधान सभा की सिफारिशों पर ही किया जा सकता था। कोर्ट के साढ़े दस बजे तक अपना फैसला देने की उम्मीद थी। इससे पहले Jammu Kashmir में सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। मामले पर पांच जजों की बेंच ने एक लंबी सुनवाई के बाद पांच दिसंबर को अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। बेंच की अगुवाई chief justice DY Chandrachud कर रहे थे और justice N K Kaul, Sanjiv Khanna, B R Gavai और सूर्यकांत शामिल थे। पांच सदस्यीय बेंच के सामने तेईस याचिकाएं थीं जिन पर आज फैसला आना है। तो अब देखना होगा कि आखिर Supreme Court क्या फैसला सुनाने वाला है।